केवेस इंटर्वी की तैयारी कैसे गरें? क्या कोई कोर्स लेना चाहिए? या फिर सेल्फ तैयारी हो सकती है? तो कोर्स लेनी की कोई जरूत नहीं है, दस से पंदरा मिनट, बीस मिनट तक का आपका इंटर्वी होगा maximum, ठीक है? तो सिर्फ आपके अंदर एक तो सबसे अगर आपके अंदर confidence नहीं है ना तो इंटर्विव में वहीं आप थोड़ा दिकत कर जाओगे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नर्वस हो जाते हैं बहुत ही तो वो चीज नहीं करनी है बिलकुल भी ठीक है सिर्फ अपना confidence रखो थोड़ी सी अपनी English spoken सही कर ले ना एक डेड़ महीने जब तक भी आपका इज़ाम होता है तो थोड़ी बहुत आप English की वीडियो सर्च करके थोड़ा थोड़ा देख लो जैसे मैं क्या करते हूँ English stories देखने लग गई हूँ आज कल में और English Learn English with Jessica तो उसमें आती रहती है कार्टून टाइप English आती रहती है तो वहां से आप अपनी spoken अपनी English को अच्छा कर सकते हो ठीक है तो Learn English with Jessica अगर आप फॉलो करते हो तो कार्टून टाइप English चलती रहती है तो अपनी English की spoken सही करो अपने अंदर confidence बिल्ट रखो और थोड़ा बहुत इंटर्व्यू कैसे होता है KBS के इंटर्व्यू की मतलब KBS के इंटर्व्यू से रिलेटिड आपको YouTube पर काफी वीडियोज मिल जाएंगी तो वो थोड़ा सर्च करके देख लो पेड़ कोर्स के च ठीक है क्योंकि वो स्टेंडर्ड लोग हैं जैसे एक्जाम होता है कि मोक टेस्ट आप लोग देते हो मोक टेस्ट में और जो पेपर आपका होता है स्टेंडर्ड पेपर जो होता है जब आप एक्जाम देते हो उसमें जमीन आसमान का अंतर होता है जब आप मोक देते हो और जो आपका पेपर होता है तो वही है जो आप कोर्सिस खरीद के अगर पढ़ रहे हो ना इंटर्वियो तेयारी कर रहे हो उसमे और जब आप इंटर्वियो दोगे ना तो इसमें जमीन आसमान कंदर रहा थोड़ा सा उनके सामने अपने पेस पेस पेसमाइल लगो हलके कि पहले सी कि आपको यह पढ़ाना है तो कितनी बार ही पढ़ाना कैसे मतलब बार पार उसको पढ़ा कर देख लो सुदर आप जब वहां पर 15 मिनट के लिए तो आपको प्रॉबलम नहीं आएगी फिल थोड़ा सा इंग्लिश में उसी को पढ़ाने की प्रैक्टिस कर लो त थोड़ी सी यूट्यूब से इंटर्व्य की वीडियो सर्च करके देख लो के इंटर्वी की वीडियो बहुत सारी लोगों का आपको एक्स्पीनेंस मिल जाएगा तो कोई कोर्स वोर्स के चकर में ना ही पढ़ाओ टाइम वेस्ट है वो अपने आप तियारी कर लो थोड़ यह confidence, अपनी habits, अपने आपको अगर आप खुद को जानते हो ना कि मेरे अंदर क्या चीज़ें हैं तो आप बहुत अच्छे से answers देख पाओगे इंटर्व्य में, एक ही चीज है confidence, जिसके अंदर confidence होगा वो गलत चीज को भी सामने वाले के सामने उस तरीके से बोलतेगा कि उसे पता वो खुद पर डाउट होने लग जाएगा कि यारी सही है गलत है, तो confidence बहुत जादा ज़रूरी चीज है, ठीक है, हलाकि महाँ पर लोग जो बैठे होंगे आपके सामने, वो पता चल जाएगा होने कि क्या गलत है, क्या सही बोल रहा है सामने वाला, लेकिन जब आप आंसर दोगे न, वो जस आपका confidence चेक करेंगे, ठीक है, अपने subject की knowledge बहुत अच्छे से रखो, अगर TGT Maths का है, तो at least BAC level के थोड़े बहुत questions अगर आप से put up किये जाए तो आप answer कर पाओ, ठीक है, तो subject knowledge बहुत जादा ज़रूरी है, confidence बहुत जादा ज़रूरी है, डेमो का कोई भी एक topic तयार करके, उसकी practice कर लो, दो चार बात, सामने board रख लो, नहीं भी board है, तो जुट मुट सोचके की board है, हाँ, और उस तरीके से बार पर practice कर लो, so that demo में आप लोग ना अटके, ठीक है, अपने basics clear होंगे, जब paper की तयारी की है, exam दिया है, तो math subject, जैस पेड कोर्स के चक्कर में ना ही पड़ो, यूटीब पर बहुत वीडियो के इस इंटर्व्यू से related आपको मिल जाएंगी, थोड़ा बस वही रखना है, ठीक है, अपना dressing sense, कोई dark कलर के कपडे मत पहनना, light कलर के कपने पहनना, ladies को बोल रही हूं, ठीक है, बस ऐसे ही रहना, है, simple, और कुछ नहीं है, इंटर्व्यू में, 10-15 मिनट का है, वो आपका सिर्फ चेक करेंगे, कि आपका IQ लेवल क्या है, आपकी personality क्या है, आपको कितने knowledge है, अब बच्चों को किस तरीके से टैकल कर पाऊगे या नहीं कर पाऊगे, वो सिर्फ चेक करेंगे, इंटर्व्य बच्चे बता रहे थे, कि मेरी तो बहुत साथा तारीफ की जा रही थी, स्टार्टिंग में ही, वो शुरू में ही तारीफ करके आपको पहाड बे चढ़ा थे, कि सामने जो इंटर्व्यू देने वाला है, वो बात खुश हो जाए, तो नॉर्मल रहना है उनके सामने, खु कॉंफिडेंस होना चाहिए, आपके दिमाग का कितना विकास हो रखा, आपका संग्यान आत्मक विकास, कॉगनिटिव डवलप्मेंट कितना है, वही चीज़े हो लोग चेक करेंगे, जैसे किसी ने पूछा था कि, एन्वेस में पूछा गया, कि, एन्वेस में पूछा गय अन्यों होता है कि मेरे को लाइफ में करना क्या है? ये वाला form आया है, ये वाला फिल कर दिया, वो फिल कर दिया, उनका एक vision नेहीं है, तो लाइफ को लेकरके कि vision होना बहुत जादा जलूरी है, ठीक है? अपने आपको पहचानना बहुत जादा जलूरी है कि मैं किस spirit में मेरे इंटरस्ट किस चीज में है या मेरी होबी क्या क्या है मैं लाइफ में करना क्या चाहता हूं वही सब चीजें आपको इंटरव्यू में प्लस पॉइंट हो जाएंगी क्योंकि आप क्वेस्टन जैसे वो पुट अप करेंगे उसी टाइप से फिर आपका दिमाग चलेगा तो आंसर कर पाओगे साथ के साथ वही चीजें हैं तो थोड़ा सा अपने आपको जान लो जब तक आपको इंटरव्यू को टाइम मिलता है वही चीजें आप फॉलो करो बाकी यूट्यूब से साच करो के वेस इंटरव्यू कैसे कैसे हो रखा है यूट्यूब से आपको का जाएंगे और वही आपके हल्प हो जाएगी ठीक है